बच्चों, आपके सामने सौ शब्द प्रति मिनट मिनट गति का डिक्टेशन दूँगा। डिक्टेशन में जो वाक्यांश और पूरी जो आउटलाइन आ रही, पहले मैं आपको लिख के बता देता हूँ, उसके बाद उसकी प्रैक्टिस करें। यह यह राहतकारी है कि रा हा का बड़ा गोला राहतकारी है कि, यह राहतकारी है कि लखीमपुर लखीमपुर खीरी, ख नीचे से करके ऊपर ले जाएँ और नाम के नीचे टिक लगा दें। में बेहद, लाइन को टच करके बेहद दुखद दुखद और खौफ खौफ पैदा करने वाली पैदा करने वाली घटना, घ को आधा करके घटना के बाद, यहीं पर आप आधा कर दें, के ओमिट कर दें, घटना के बाद आंदोलनरत, आंदोलन का सब चिन्ह है, इसमें रत लगा दें, आंदोलनरत किसानों किसानों और प्रशासन, बड़ा गोला करके प्रशासन के बीच, बीच से काट दें, के बीच समझौता हो गया हो गया। इसके तहत, इसके का सब चिन्ह है, इसके त से काट दें, इसके तहत कार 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 रख करके कार रख आंकड़ा निकाल के टिक लगा दें ताकि पढ़ने में जाए। कार से कुचल कर कुचल कर मारे गए मारे गए किसानों और फिर जवाबी हिंसा में जवाबी हिंसा में पीट पीट कर, पीट को आधा करें, फिर पीट को आधा करें, पीट पीट कर मार दिए गए दिए गए भाजपा कार्यकर्ता भाजपा कार्यकर्ताओं और अन्य का सब चिन्ह, अन्य लोगों के परिजनों परिजनों को समुचित मुआवजा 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 दिया जाएगा लेकिन विचार विचार का सब चिन्ह है, इस पर, इसके अंदर बड़ा कर देंगे इसको तो पर निकल जाएगा, इस पर, लेकिन विचार इस पर होना चाहिए, होने का सब चिन्ह है, इसमें चाहिए लगा दिए, होना चाहिए कि आखिर आकार डेश लगा के खर कर दीजिए, आखिर यह घटना घ आधार घ हो जाएगा, ट निकल जाएगा, घटना हुई क्यों, हुई क्यों। इस सवाल, इसका सब चिन्ह, इस सवाल का जवाब भी खोजा जाना चाहिए। जाना के डायरेक्शन में ह का गोला लगा दें, जाना चाहिए, और उससे और उससे सबक भी, सबक भी, और उससे सबक भी, और उसे सबक भी सीखे जाने चाहिए, सीखे जाने चाहिए। आखिर जब स्थानीय सांसद, स्थानीय सांसद एवं केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय मंत्री अजय मिश्र, म के अंदर सर कर दें, अजय मिश्र टेनी नाम के नीचे टिक लगा दें, टेनी के एक बयान के कारण किसान संगठन, किसान संगठन आक्रोशित, आक्रोशित थे, तो फिर उनमें और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच, भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच टकराव, ट व से टकराव टालने के लिए, टालने के लिए आवश्यक उपाय क्यों नहीं, क्यों का सब चिन्ह उसमें नहीं लगा दें, किए गए, किए गए।
सवाल यह भी है कि, सवाल यह भी है कि ये कैसे शांतिपूर्ण, शांति का सब चिन्ह उसमें पूर्ण लगा दें, शांतिपूर्ण आंदोलनकारी थे जिन्होंने अपने साथियों को कथित तौर पर, कथित का को आधा कर दे, था निकल जाएगा, तौर पर डबल कर दें, टक्कर मारने, टक्कर मारने वालों को उनके वाहनों से खींचने के बाद, भगवादा करें, खींचने के बाद पीट पीट कर मार डाला। इनमें एक पत्रकार, पत्र को डबल करें, कार निकल जाएगा, भी था। आखिर आ का डैश लगा के खर कर दें, आखिर उसकी, उसका सबसे उसमें क लगा दें, उसकी क्या गलती थी, क्या न्याय, क्या न्याय मांगने का यही तरीका है, क्या न्याय मांगने का यही तरीका है। निसंदेह, नि सना को आधा कर दें और घेरा कर दें, निसंदेह ऐसे हिंसक तौर तरीकों, ऐसे हिंसक तौर तरीकों, तौर तरीके तभी, तभी का सब चिन्ह तरी, तभी देखने को मिलते हैं जब आंदोलनकारियों, आंदोलनकारियों और शासन प्रशासन के बीच, लाइन को काट दें, के बीच, शासन प्रशासन के बीच वैमनस्य बढ़ता चला, बढ़ता चला जाता है। इससे कोई, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि बीते दस महीने से जारी किसान संगठनों के किसान संगठनों के आंदोलन आंदोलन का सब चिन्ह है आंदोलन के कारण आंदोलनकारियों आंदोलनकारियों और सत्तापक्ष के बीच कटुता हद से ज़्यादा, हक आधा करें, द निकल जाएगा, हद से ज़्यादा बढ़ गई है। यदि दोनों पक्षों के बीच, बहुत और बीच का सब चिन्ह है, बातचीत, ब को आधा करें, च को आधा करें, त लगा दें, बातचीत नहीं होती और शीघ्र ही किसी सुलह समझौते पर नहीं पहुँच नहीं पहुँचा जाता तो जैसी भयावह भयावह घटना लखीमपुर खीरी में हुई वैसी अन्यत्र भी हो सकती है, अन्यत्र भी हो सकती है। यदि ऐसी यदि ऐसी घटनाओं से घटनाओं से बचना है और यह सुनिश्चित करना है कि आगे जान माल का आगे जान माल का नुकसान, आगे जान माल का नुकसान का सब चिन्ह है न सर, नुकसान न हो, नुकसान न हो तो फिर तो फिर दोनों पक्षों को नरम रवैया से काट दें, दोनों पक्षों को नरम नरम, दोनों पक्षों को नरम रवैया, दोनों पक्षों को नरम, यहाँ से देख लें, अपनाने, नरम रवैया अपनाने के साथ, नरम रवैया अपनाने के साथ किसी समझौते पर पहुँचने की इच्छा शक्ति सचमुच दिखानी होगी। लखीमपुर खीरी लखीमपुर खीरी की घटना के बाद इस इच्छा शक्ति का प्रदर्शन इसलिए किया जाना चाहिए क्योंकि यह साफ दिख रहा है कि किसान संगठनों किसान संगठनों के आंदोलन से बेजा लाभ उठाने वाले सक्रिय हो गए हैं। सक्रिय स सक्रिय हो गए हैं। वे न केवल वे न केवल कटुता और उत्तेजना फैला रहे हैं, बल्कि माहौल बिगाड़ने का भी काम कर रहे हैं। यह मानने के अच्छे भले कारण हैं कि लखीमपुर खीरी में ऐसे तत्व तक वादा करें, तत्व अपना शरारती एजेंडा पूरा करने में सफल हो गए हैं। शायद इन तत्वों का काम, शायद इन तत्वों का काम इसलिए भी आसान हो गया क्योंकि कई समूह किसान संगठनों को उकसाने में लगे हुए हैं, जो तमाम विपक्षी नेता लखीमपुर खीरी जाने को आतुर थे। उनका उद्देश्य वहाँ जान गंवाने वालों के प्रति संवेदना सब वादा करेंगे, संवेदना प्रकट करना नहीं, बल्कि अपनी बल्कि अपनी बल्कि अपनी बल्कि अपनी राजनीतिक रोटियाँ सेकना था। तो बच्चों, ये डिक्टेशन आपका, इसकी आउटलाइन आपने लिखी। अब इसी डिक्टेशन को सौ शब्द प्रति मिनट गति से लिखेंगे।
यस स्टार्ट। यह राहतकारी है कि लखीमपुर खीरी में बेहद दुखद और खौफ पैदा करने वाली घटना के बाद आंदोलनरत किसानों और प्रशासन के बीच समझौता हो गया। इसके तहत कार से कुचलकर मारे गए किसानों और फिर जवाबी हिंसा में पीट पीट कर मार दिए गए भाजपा कार्यकर्ताओं और अन्य <clears throat> लोगों के परिजनों को समुचित मुआवजा दिया जाएगा। लेकिन विचार इस पर होना चाहिए कि आखिर यह घटना हुई क्यों? इस सवाल का जवाब भी खोजा जाना चाहिए और उससे सबक भी सीखे जाने चाहिए। आखिर जब स्थानीय सांसद एवं केंद्रीय मंत्री अजय मिश्र टेनी के एक बयान के कारण किसान संगठित आक्रोशित थे तो फिर उनमें और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच टकराव टालने के लिए आवश्यक उपाय क्यों नहीं किए गए? सवाल यह भी है कि ये कैसे शांतिपूर्ण आंदोलनकारी थे जिन्होंने अपने साथियों को कथित तौर पर टक्कर मारने वालों को उनके वाहनों से खींचने के बाद पीट पीट कर मार डाला। इनमें एक पत्रकार भी था। आखिर उसकी क्या गलती थी? क्या न्याय मांगने का यही तरीका है? निसंदेह ऐसे हिंसक और तौर तरीकों तरीके तभी देखने को मिलते हैं जब आंदोलनकारियों और शासन प्रशासन के बीच वैमनस्य बढ़ता चला जाता है। इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि बीते दस महीने से जारी किसान संगठनों के आंदोलन के कारण आंदोलनकारियों और सत्ता पक्ष के बीच कटुता हद से ज़्यादा बढ़ गई है। यदि दोनों पक्षों के बीच बातचीत नहीं होती और शीघ्र ही किसी सुलह समझौते पर नहीं पहुँचा जाता तो जैसी भयावह घटना लखीमपुर खीरी में हुई वैसी अन्यत्र भी हो सकती है। यदि ऐसी घटनाओं से बचना है और यह सुनिश्चित करना है कि आगे जान माल का नुकसान न हो तो फिर दोनों पक्षों को नरम रवैया अपनाने के साथ किसी समझौते पर पहुँचने की इच्छा शक्ति सचमुच दिखानी होगी। लखीमपुर खीरी की घटना के बाद इस इच्छा शक्ति का प्रदर्शन इसलिए किया जाना चाहिए क्योंकि यह साफ दिख रहा है कि किसान संगठनों के आंदोलन से <clears throat> बेजा लाभ उठाने वाले सक्रिय हो गए हैं।
वे न केवल कटुता और उत्तेजना फैला रहे हैं, बल्कि माहौल बिगाड़ने का भी काम कर रहे हैं। यह मानने के अच्छे भले कारण हैं कि लखीमपुर खीरी में ऐसे ही तत्व अपना शरारती एजेंडा पूरा करने में सफल हो गए। शायद इन तत्वों का काम इसलिए भी आसान हो गया क्योंकि कई किसान संगठनों को उकसाने में लगे हुए हैं। जो तमाम विपक्षी नेता लखीमपुर खीरी जाने को आतिर थे, आतुर थे, उनका उद्देश्य वहां जान गंवाने वालों के प्रति संवेदना प्रकट करना नहीं, बल्कि अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना था। अब यह सब बंद होना चाहिए क्योंकि लोगों की जान पर बन आई है। धन्यवाद।